हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका QUICK fin में। जैसा कि आप लोगों को काफ़ी दिनों से इंतजार था फ्रेंड्स साठ क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेट का, तो पंद्रह क्वेश्चन मैथ के, पंद्रह क्वेश्चन हिंदी के, पंद्रह क्वेश्चन जीके के और पंद्रह क्वेश्चन रीजनिंग के लेकर मैं आ गया हूं फ्रेंड्स। तो आपको शुरू से अंत तक टेस्ट देना और साठ में से आप कितने मार्क्स स्कोर कर रहे हैं ये आपको कमेंट में आंसर लिखना है फ्रेंड्स। जैसा कि आपको मालूम है फ्रेंड्स कि आपका एग्जाम का डेट जो है वो उन्नीस सितंबर को आ गया है, तो आपका एग्जाम में एक महीने से भी कम का समय बचा हुआ है, तो आपकी तैयारी अभी कैसी चल रही है उसको भी जांचने का ये समय आ गया है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स। पहला क्वेश्चन हमारा है कि कौन सा ग्रह सूर्य के निकट है, कौन सा ग्रह सूर्य के निकट है? तो ऑप्शन ए है फ्रेंड्स शुक्र, ऑप्शन बी है बृहस्पति, ऑप्शन सी है बुध, ऑप्शन डी है मंगल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, कमेंट में आंसर लिखिएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा? कौन सा ग्रह सूर्य के निकट है? ऑप्शन ए शुक्र, option B Brihaspati, option C Budh, option D Mangal. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा आपको ये लिखना है। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी जो बुधवार है फ्रेंड्स वो आपका राइट आंसर होगा। कौन सा ग्रह सूर्य के निकट है? तो बुध जो ग्रह है वो सूर्य के सबसे निकट है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, मानव साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं। ऑप्शन ए है छत्तीस, ऑप्शन बी छियालीस, ऑप्शन सी छप्पन, ऑप्शन डी छब्बीस। आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? साधारण मानव में गुणसूत्र होते हैं, ए छत्तीस, बी छियालीस, सी छप्पन, डी छब्बीस। आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी, कौन सा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स? क्वेश्चन ये बार बार पूछा गया फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, बार बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी छियालीस जो है फ्रेंड्स वो आपका राइट आंसर है। ऑप्शन बी छियालीस जिन लोगों ने टिक किया है उनका ये सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, evening star, evening star के नाम से किसे जाना जाता है? इवनिंग स्टार के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है मंगल, ऑप्शन ए है Mangal, option A Mangal, option B Shani, option C Budh, option D Shukra. तो आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? आपका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? Option A Mangal, option B Shani, option C Budh, option D शुक्र। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इवनिंग स्टार के नाम से किसे जाना जाता है? आपका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो आपका होगा शुक्रवार, यानी बुध, सूर्य, सॉरी फ्रेंड्स शुक्र, शुक्र आपका ऑप्शन नंबर डी जो है फ्रेंड्स वो आपका राइट आंसर है, शुक्र आपका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। शुक्रवार आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, इसको शनिवार रविवार ऐसे हम लोग कहते हैं, लेकिन शुक्र ग्रह जो है वो आपका राइट आंसर होगा। इवनिंग स्टार के नाम से किसे जाना जाता है? शुक्रवार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। रेड क्रॉस की स्थापना, रेड क्रॉस की स्थापना किसने की है फ्रेंड्स? रेड क्रॉस की स्थापना किसने की है? ऑप्शन चार यहाँ पे आ गए हैं, तो इसमें से option A, option B, option C, option D. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? रेड क्रॉस की स्थापना किसने की है? रेड क्रॉस की स्थापना किसने की है friends? Option A Henry Dunant, option B Baden Powell, option C Frederick Passy, option D U Thant, U Thant. तो राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, हेनरी ड्यूनांट आपका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। रोम, रोम नगर किस नदी के किनारे बसा है फ्रेंड्स? रोम नगर किस नदी के किनारे बसा है? ऑप्शन ए है Vistula, option B Avon, option C Rhine, option D Tiber. इसका आंसर जल्दी से कमेंट में लिखिए फ्रेंड्स। रोम नगर किस नदी के किनारे बसा है? Option A Vistula, option B Avon, option C Rhine, option D Tiber. काफी लोगों का सही जवाब आ रहा है फ्रेंड्स, काफी लोगों का सही जवाब आ रहा है। आपका राइट आंसर जो होगा फ्रेंड्स वो टाइबर, टाइबर आपका राइट आंसर है, option number D. Next question, Bharat में जल थल वायु सेनाओं के प्रधान सेनापति कौन है? यानी कि फ्रेंड्स क्वेश्चन को थोड़ा ऊपर कर देते हैं हम। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स कि जल थल वायु यानी कि तीनों सेनाओं के प्रमुख कौन होते हैं भारत में? हमारे इंडिया में तीनों सेनाओं के प्रमुख कौन होते हैं? सभी लोगों का जवाब आना चाहिए फ्रेंड्स, सभी लोगों का जवाब और सही सही आना चाहिए। ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन सी होगा, ऑप्शन डी होगा। राइट आंसर क्या होगा इसका फ्रेंड्स? भारत में जल थल और वायु सेनाओं के प्रधान सेनापति कौन है? तो ऑप्शन डी जो है वो फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है, ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अग्निगृह, अग्निगृह किस धर्म का पूजा स्थल है? अग्निगृह किस धर्म का पूजा स्थल है? ऑप्शन ए ईसाई, ऑप्शन बी यहूदी, option C Muslim, option D Parsi. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स इसका? Option A, option B, option C, option D. Right answer क्या होगा? अग्निगृह किस धर्म का पूजा स्थल है? जैसे फ्रेंड्स हिंदुओं लोगों के लिए मंदिर पूजा स्थल होता है, मुस्लिम के लिए मस्जिद हो गया, सिख के लिए गुरुद्वारा हो गया, तो उसी तरह अग्निगृह किस धर्म का पूजा स्थल है? आपका इसका जवाब देना है फ्रेंड्स, अग्निगृह किस धर्म का पूजा स्थल है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका option number B, option B आपका राइट आंसर होगा, यहूदी, यहूदी आपका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सभी लोगों का जवाब इस क्वेश्चन पे आना चाहिए फ्रेंड्स। दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ऑप्शन ए है समाज सेवा, ऑप्शन बी साहित्य, option C cinema, option D बागवानी। ऑप्शन ए समाज सेवा, ऑप्शन बी साहित्य, option C cinema, option D बागवानी। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन ए समाज सेवा, ऑप्शन बी साहित्य, option C cinema, option D बागवानी। काफी लोगों का सही जवाब आया फ्रेंड्स, काफी लोगों का सही जवाब आया ऑप्शन नंबर सी सिनेमा इसका राइट आंसर होगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो सिनेमा के क्षेत्र में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में कौन सा चार वेद में शामिल नहीं है? इसमें से चार ऑप्शन दिए गए फ्रेंड्स, उसमें से आपको बतानी है कि इसमें कौन वेदों में नहीं आते। वेद आपको मालूम है कि चार वेद होता है। ऑप्शन ए है ऋग्वेद, ऑप्शन बी है सामवेद, ऑप्शन सी है अथर्ववेद, ऑप्शन है आयुर्वेद आयुर्वेद। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए या ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होने वाला फ्रेंड्स वो option number D, option D आपका राइट आंसर होगा आयुर्वेद। यहाँ पे आप जानते हैं अर्थ ऋग्वेद वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद और एक यजुर्वेद होता है, आयुर्वेद नहीं होता है। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। शिवाजी की माँ का नाम क्या था? शिवाजी का माँ का नाम आपको बतानी है फ्रेंड्स, शिवाजी की माँ का नाम, शिवाजी की माँ का नाम। Option A Ahilyabai, option B Jodhabai, option C Jijabai और ऑप्शन डी है हमारा पन्नाबाई, ऑप्शन सी है हमारा पन्नाबाई। तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? शिवाजी की माँ का नाम अहिल्याबाई, जोधाबाई, जीजाबाई, पन्नाबाई। राइट आंसर क्या होगा इसका फ्रेंड्स?
राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? शिवाजी की मां का नाम अहिल्याबाई, जोधाबाई, जीजाबाई, पन्नाबाई। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो आपका जीजाबाई। जीजाबाई जो है शिवाजी की मां का नाम था फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फ्रेंड्स। झीलों का शहर किसे कहा जाता है? झीलों का शहर किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है Udaipur, option C Jammu, option C B Jabalpur, option D Mumbai. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? आपको बताना है फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा। झीलों का शहर किसे कहा जाता है? Option A Udaipur, option B Jabalpur, option C Jammu, option D Mumbai. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? जल्दी से कमेंट में लिखिए राइट आंसर इसका क्या होगा। झीलों का शहर किसे कहा जाता है? उदयपुर। उदयपुर आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। झीलों का शहर उदयपुर को कहा जाता है। उदयपुर हमारा कहाँ है फ्रेंड्स? राजस्थान में। राजस्थान में हमारा उदयपुर है। राजस्थान के भी कई कैंडिडेट होंगे फ्रेंड्स, वो लोग कमेंट में करेंगे। राजस्थान से जो जो लोग हैं कमेंट करेंगे उदयपुर, और उनसे तो मैं गलत की उम्मीद नहीं करूंगा फ्रेंड्स। जो राजस्थान से उनसे गलत की उम्मीद नहीं करूंगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स और शेयर कर दीजिएगा ताकि सारे टीएसआर भाइयों के पास चला जाए फ्रेंड्स। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। जी हाँ, उन्नीस तारीख को आपका एग्जाम है फ्रेंड्स। ऑफलाइन होगा एग्जाम, ऑफलाइन एग्जाम आपका ऑफलाइन होगा फ्रेंड्स। और अभी सेंटर और एडमिट कार्ड के बारे में क्लियर नहीं की गई। सेंटर तो आपको कहाँ पे गया है और किस स्कूल में गया है ये अभी क्लियर नहीं हुई है। और एडमिट कार्ड जैसे ही आएगा मैं आपको कमेंट वीडियो बना के प्रोवाइड कर दूंगा फ्रेंड्स। हाँ, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? निम्नलिखित में कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है कृष्णा, ऑप्शन सी है यमुना, ऑप्शन बी है सिंधु, ऑप्शन डी है गोमती। तो आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? Option A Krishna, option B Sindhu, option C Yamuna, option D Gomti. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा? बहुत सारे लोगों का सही जवाब आया है सिंधु नदी। सिंधु नदी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Next question, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही बार बार एग्जामों में पूछा जाता है। गीतांजलि, गीतांजलि की रचना किसने की है? गीतांजलि की रचना किसने की है? ऑप्शन ए है शरत चंद्र, ऑप्शन ए है Sarat Chandra, option B Ishwar Chandra, option C Rabindranath Tagore, option D है बंकिम चंद्र चटर्जी। बंकिम चंद्र चटर्जी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। किन किन लोगों ने ऑप्शन सी मारा है कमेंट कीजिएगा। किन किन लोगों ने ऑप्शन सी को मारा है कमेंट कीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उबेर कप किस खेल से संबंधित है? उबेर कप जो है वो आपका किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है बेसबॉल, ऑप्शन बी है बैडमिंटन, ऑप्शन सी है फुटबॉल, ऑप्शन डी है बास्केटबॉल। तो आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? उबेर कप किस खेल से संबंधित है? उबेर कप किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स, आपको बताना है। उबेर कप किस खेल से संबंधित है? उबेर कप, जी हाँ friends, Uber cup. B, option number B आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, बैडमिंटन। बैडमिंटन आपका राइट आंसर हो जाएगा, बैडमिंटन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? ये भी बहुत बार बार पूछा गया फ्रेंड्स। भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Vaishali, option B Lumbini, option C Kapilavastu, option D Pataliputra. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स इसका? राइट आंसर क्या होगा? और भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? भगवान बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Vaishali, option B Lumbini, option C Kapilavastu, option D Pataliputra. Right answer क्या होगा? जी सभी लोगों का सही जवाब आ रहा है, सभी लोगों का सही जवाब आ रहा है लुम्बिनी। लुम्बिनी आपका राइट आंसर होगा, लुम्बिनी आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, लुम्बिनी आपका राइट आंसर होगा, लुम्बिनी, यस फ्रेंड्स, लुम्बिनी आपका राइट आंसर होगा। पंद्रह क्वेश्चन जीके के कंप्लीट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब हमारे तीन सब्जेक्ट बचते हैं, मैथ, रीजनिंग और हिंदी। पंद्रह में से किन लोगों का कितना सही हुआ कमेंट कीजिए। सबसे पहले सबसे पहले आप लोग कमेंट कीजिए पंद्रह जीके में से आपने कितना कितना सही किया, कितना सही किया, पंद्रह में से कितना स्कोर आपका आ रहा है वो कमेंट कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स। इसके बाद हम हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट पार्ट हमारा हिंदी का आया फ्रेंड्स। तो पहला क्वेश्चन हिंदी का शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय शब्द में है। ऑप्शन ए है फ्रेंड्स स्वर संधि, ऑप्शन बी है व्यंजन संधि, ऑप्शन सी है विसर्ग संधि और ऑप्शन डी है हमारा उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं आप हमारा है। तो राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन ए या ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। जल्दी से कमेंट कीजिए। विद्यालय शब्द में है, विद्यालय शब्द में है स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर आपका क्या होगा फ्रेंड्स? Option number A. जी हाँ फ्रेंड्स, हाँ काफी लोगों का सही जवाब आ रहा है, ऑप्शन ए स्वर संधि आपका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ गया है फ्रेंड्स।
पवन शब्द का संधि विच्छेद, पवन शब्द का संधि विच्छेद, पवन शब्द का संधि विच्छेद होगा। ऑप्शन ए है प जोड़ वन, ऑप्शन बी है पब जोड़ अन, ऑप्शन जी है सी है फ्रेंड्स प जोड़ अन, ऑप्शन डी है पब जोड़ नौ। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? क्वेश्चन नंबर बेरासी है फ्रेंड्स, लेकिन ये हमारे अनुसार ये क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, ये क्वेश्चन नंबर बत्तीस है फ्रेंड्स। आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा फ्रेंड्स? पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा friends? Option C, yes option C आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, प जोड़ अन, प जोड़ अन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हिंदी में वचन होते हैं, हिंदी में वचन होते हैं एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी अनगिनत। राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा? A B C D. Hindi में वचन होते हैं, कितने होते हैं फ्रेंड्स? और हिंदी में वचन होते हैं, काफी लोगों का सही आंसर आया फ्रेंड ऑप्शन बी दो, एक वचन और बहुवचन दो होते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा दो। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर जो पूछे गए फ्रेंड्स उन्हीं से मैंने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स। आग्रह का बहुवचन होगा, आग्रह का बहुवचन होगा, आग्रह शहर का बहुवचन होगा। ऑप्शन ए है आग्रे, ऑप्शन बी आग्रो, ऑप्शन सी आग, आग्रे, ऑप्शन डी बहुवचन नहीं होगा। तो आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आगरा का बहुवचन नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। इसका फ्रेंड डिटेल के साथ मैं पी डी एफ भी अपलोड कर दूंगा telegram पे, वहां भी आप जाके चेक कर सकते हैं। इसका आंसर और क्वेश्चन दोनों मैं अपलोड कर दूंगा फ्रेंड्स। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। जिन शब्दों के प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं है उन्हें कहा जाता है। जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं है उन्हें कहा जाता है। ऑप्शन ए पद, ऑप्शन बी विकारी शब्द, ऑप्शन सी है अविकारी शब्द, ऑप्शन डी पदबंध। तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता उसे अविकारी शब्द कहते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
शब्द के सही रूप का चयन कीजिए। क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स शब्द के सही रूप का चयन कीजिए। यहाँ पे तीसरा शब्द लिखा गया फ्रेंड्स, लेकिन option A, option B, option C, option D में आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सा तीसरा सही लिखा गया है। ऑप्शन ए वाला, ऑप्शन बी वाला, ऑप्शन सी वाला, ऑप्शन डी वाला। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, हाँ कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए फ्रेंड्स कौन सा राइट आंसर होगा। ऑप्शन डी का जो लिखा तीसरा है फ्रेंड्स वो सही है, बाकी ये तीनों गलत है। बाकी ये जो तीनों है फ्रेंड्स वो गलत है आपका। बाकी जो ती, तीनों तीसरा लिखा है ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। बाकी डी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स, कवि का स्त्रीलिंग रूप होगा। कवि का स्त्रीलिंग रूप होगा। ऑप्शन ए कवित्री, ऑप्शन बी कवि, ऑप्शन सी कवित्री, ऑप्शन डी कवियत्री। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा? Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा। हाँ, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, कवियत्री। कवियत्री जो ये लिखा हुआ है फ्रेंड्स ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी ये जो तीनों है वो गलत है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। संस्कृत के शब्द जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के प्रयुक्त होते हैं कहलाते हैं। संस्कृत, तत्सम, तद्भव, देशज। संस्कृत, तद्भव, तत्सम, देशज। Option A, option B, option C, option D तत्सम कहलाते हैं। Option A Sanskrit, option B तद्भव, ऑप्शन डी देशज। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जो भी व्याकरण पढ़े होंगे उनको मालूम होगा संस्कृत के वे सब जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के प्रयुक्त होते हैं वे कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं फ्रेंड्स? क्या कहलाते हैं? जल्दी से कमेंट लिखिएगा, जल्दी से कमेंट लिखिएगा फ्रेंड्स। यस, तत्सम, तत्सम आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जब किसी समास में दो शब्द प्रधान हो तो उसे कहते हैं। जब किसी समास में दोनों शब्द प्रधान हो तो उसे कहते हैं। ऑप्शन ए है फ्रेंड्स आपका द्वंद्व समास, ऑप्शन बी द्विगु समास, ऑप्शन सी प्रधान समास, ऑप्शन डी तत्पुरुष समास। राइट आंसर आपका क्या होगा? Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। जब किसी समास में दोनों शब्द प्रधान हो तो उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स? ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन डी होगा। राइट आंसर आपका क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा।
Option A, yes friends, option A आपका द्वंद्व समास आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रधान समास गलत हो जाएगा, द्विगु समास गलत हो जाएगा, तत्पुरुष समास गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है द्वंद्व समास, द्वंद्व समास आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे शुद्ध शब्द है, यहाँ पे चार शब्द दिए गए हैं जो उससे उज्जवल लिखा हुआ है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन ए सही है या ऑप्शन बी सही है या ऑप्शन सी सही है या ऑप्शन डी सही है। उस शब्द शब्द शुद्ध है, उज्जवल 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 उज्जवल, इसमें से राइट आंसर क्या है? राइट आंसर क्या है फ्रेंड्स? जल्दी से कमेंट लिखिएगा, जल्दी से कमेंट लिखिएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? उज्जवल, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, आपका ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सही विराम चिन्हों वाला वाक्य है। ऑप्शन ए है जो पत्र आज आया है कहाँ है, सही विराम चिन्हों वाला वाक्य है। तो इसमें से विराम चिन्ह देख सकते हैं लगा हुआ है फ्रेंड्स। तो इसमें से चार ऑप्शन में आपको देखना है कि कौन सा राइट है, इसको हम हटा देते हैं फ्रेंड्स। तो ऑप्शन ए है जो पत्र आज आया है कहाँ है, जो पत्र आज आया है कहाँ है, जो पत्र आज आया है कहाँ है, जो पत्र आज आया है कहाँ है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? यहाँ पे क्वेश्चन मार्क तो जरूर होगा फ्रेंड्स, तो ऑप्शन ए या ऑप्शन बी यही दोनों में दो कोई होगा, क्योंकि क्वेश्चन मार्क जब तक यहाँ पे प्रश्न पूछा जा रहा है जो पत्र आज आया है कहाँ है, तो क्वेश्चन मार्क तो रहेगा ही रहेगा। और ये सी और डी में तो फुल मार्क्स है तो ये तो होगा ही नहीं। और फ्रेंड्स ऑप्शन बी में देख सकते हैं जो पत्र आज आया है इसके बाद फुल मार्क लगा के कहाँ है फिर क्वेश्चन मार्क लगा है, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा क्योंकि अभी क्वेश्चन पूरा हुआ ही नहीं है, तो फुल मार्क्स बीच में आप कैसे लगा सकते हैं। तो ऑप्शन ए जो है फ्रेंड्स वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। हाथ ना आना, हाथ ना आना इस मुहावरे का निकटतम अर्थ है। हाथ ना आने का मुहावरे का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए है पकड़ में ना आना, ऑप्शन बी है बहुत बड़ा होना, ऑप्शन सी है हाथों का व्यायाम करना, ऑप्शन डी है हाथ फैलाना, ऑप्शन डी है हाथ फैलाना। तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? हाथ ना आना, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पकड़ में ना आना। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। पकड़ में ना आना आपका राइट आंसर हो जाएगा, हाथ में ना आना, पकड़ में ना आना। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
जन्म और मृत्यु के कष्टों को सहना प्रत्येक जीवधारी की डैश है। और यहाँ पे क्या आएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन ए नियति, प्रतीति, सुगति, विभूति। तो ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा या ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन डी होगा। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जन्म और मृत्यु के कष्टों को सहना प्रत्येक जीवधारी की, राइट आंसर क्या है फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? Option A, option B, option C, option D. Option A, option A आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, नियति। नियति आपका राइट आंसर हो जाएगा, नियति आपका राइट आंसर हो जाएगा, नियति आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। मस्क का अर्थ क्या है? मस्क का अर्थ क्या है? ये शब्द है फ्रेंड्स मस्क, इसका अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है भिस्ती का जलपात्र, ऑप्शन बी है अभ्यास, ऑप्शन सी है मेहनत, ऑप्शन डी है कस्तूरी, ऑप्शन डी है कस्तूरी। तो राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? मस्क का अर्थ क्या है? भिस्ती का जलपात्र, ऑप्शन बी अभ्यास, ऑप्शन सी मेहनत, ऑप्शन डी कस्तूरी। तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा? Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ फ्रेंड्स, अभ्यास। अभ्यास, मस्क का अर्थ होता है अभ्यास। राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन है? निम्न में भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन है? ऑप्शन ए है आंख, ऑप्शन सी है दुर्ग, ऑप्शन बी है कटाक्ष, ऑप्शन डी है लोचन। तो आप इसमें से भिन्न कौन सा है फ्रेंड्स? यहाँ पे आप एक दो चीज तो आपको दिख गया होगा, आंख और लोचन दोनों एक ही शब्द है, यानी कि पर्यायवाची शब्द है। और कटाक्ष और दृग, इसमें से दोनों में आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा friends? Option A, option B, option C, option D. इसमें से तीन एक समान है और एक भिन्न है फ्रेंड्स। तो भिन्न को आपको सेलेक्ट करना है कि भिन्न कौन सा है, भिन्न आपका कौन है फ्रेंड्स, ये आपको सेलेक्ट करना है। भिन्न आपका कौन है ये आपको सेलेक्ट करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ बिल्कुल राइट आंसर है फ्रेंड्स आपका कटाक्ष। कटाक्ष आपका राइट आंसर हो जाएगा, कटाक्ष आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आंख, दीर्घ, लोचन तीनों एक ही हैं। आंख को दीर्घ भी कहते हैं और लोचन भी कहते हैं, तो आपका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
हिंदी का ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसके बाद आप अपना स्कोर बता सकते हैं हिंदी में कितना स्कोर आपने किया है। तो यहाँ पे नवविवाहित स्त्री के लिए प्रयुक्त एक शब्द कौन होगा? मुग्धा, प्रौढ़ा, तरुणी, नवोढ़ा। तो राइट आंसर क्या होगा इसका फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा इसका? Option A, option B, option C, option D. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा? Option A, option B, option C, option D. Mugdha, Taruni, प्रौढ़ा, नवोढ़ा। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? जल्दी से आपका आंसर कीजिए, जल्दी से आंसर कीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से आंसर कीजिए। जी हाँ friends, option number D, option D आपका राइट आंसर है, नवोढ़ा आपका राइट आंसर है। नवविवाहित स्त्री के लिए प्रयुक्त एक शब्द है नवोढ़ा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। इससे पहले आपका टोटल तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, टोटल तीस क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो चुका है। पंद्रह क्वेश्चन आपके जीके के, पंद्रह क्वेश्चन आपके हिंदी के, तो टोटल आपने तीस कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स। तो इसमें तीस में से कितना आप स्कोर कर रहे हैं जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी से पहले कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, तीस में से आपने कितना स्कोर किया है। और हिंदी लिख के आपको ब्रैकेट में आपको मार्क्स लिखना है फ्रेंड्स, हिंदी में कितना स्कोर किया है और रीजनिंग में कितना स्कोर किया है। हिंदी हिंदी और जीके में फ्रेंड्स, हिंदी और जीके में भी आपने कितना स्कोर किया है पहले वो आपको बतानी है, उसके बाद आपको तीस में टोटल बताना है। पहले आपको हिंदी में कितना स्कोर किया है और जीके में अलग अलग कितना स्कोर किया है वो बताइए। हिंदी में कितना स्कोर किए हैं और जीके में कितना स्कोर किए फ्रेंड्स, और ओवरऑल कितना टोटल स्कोर है जल्दी से बताइए, तब हम आगे बढ़ेंगे। जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। इकतीस नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमारा मैथ का शुरू हुआ है तो आप लोगों ने कमेंट कर दिया फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मैथ का आ गया, पंद्रह क्वेश्चन हम मैथ का करेंगे, उसके बाद लास्ट में हम रीजनिंग करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सतत सतत सात संख्याओं का योग एक सौ अड़सठ है तो पहली और अंतिम संख्या का योग क्या होगा? सतत लगातार सात संख्या का योग अगर एक सौ अड़सठ है फ्रेंड्स तो आपको पहली और लास्ट संख्या का योग बतानी है। बहुत ही इजी क्वेश्चन फ्रेंड्स, जल्दी से कीजिए फ्रेंड्स। इसका सॉल्व करके मैं आपको पीडीएफ के रूप में telegram पे अपलोड कर दूंगा। अभी तो मैं इस वीडियो में थोड़ा नहीं कर सकता फ्रेंड्स क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो वहाँ पे मैं आपको कंप्लीट करके वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। जो क्वेश्चन आपसे नहीं बनेंगे फ्रेंड्स वो सॉल्व करके आपको वहाँ पे पीडीएफ में दिया रहेगा, तो उसको आप डाउनलोड करके अच्छे से चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका जवाब बताइए जल्दी से। सतत सात संख्याओं का योग एक सौ अड़सठ है तो पहली और अंतिम संख्या का योग क्या होगा? पहली और अंतिम संख्या का योग क्या होगा फ्रेंड्स? पहली और अंतिम संख्या का योग क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सतत सात संख्याओं का योग है तो अगर पहला संख्या x मानिएगा तो दूसरा संख्या को x plus वन मानना है, एक्स प्लस टू मानना है, एक्स प्लस थ्री मानना है, एक्स प्लस फोर मानना है, और टोटल आपको सात है तो एक्स प्लस सेवन तक आपको जाना है। तो एक्स प्लस सिक्स तक जाइएगा फ्रेंड्स तो सिक्स हो गया और एक एक्स सेवन हो जाएगा, टोटल को जोड़ के एक सौ अड़सठ हो जाएगा फ्रेंड्स। और फर्स्ट और लास्ट, फर्स्ट और लास्ट जोड़िएगा तो x plus x plus six यहाँ पे हो जाएगा आपका आपका friends two x plus six, two x plus six आपका हो जाएगा फ्रेंड्स। और उसमें टोटल में से आपको इसको घटा लेना है, आपका आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स। इसका पीडीएफ में आपका आंसर दिया रहेगा फ्रेंड्स, तो वहां से आप जाके चेक कर लीजिएगा, telegram पे चैनल पे पीडीएफ दिया रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। ऑप्शन सी आपका फ्रेंड्स राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, ये रहा, अरुण का मासिक वेतन का सत्ताईस प्रतिशत सत्ताईस प्रतिशत सत्ताईस प्रतिशत राजू के मासिक वेतन के समान है। अरुण के मासिक वेतन का सत्ताईस प्रतिशत राजू के मासिक वेतन के समान है। तो अरुण का मासिक वेतन पच्चीस हजार रुपया है, तो राजू का मासिक वेतन कितना है आपको बतानी है फ्रेंड्स। राजू का वार्षिक वेतन कितना है, क्वेश्चन को आप अच्छे से देख लीजिए फ्रेंड्स। अरुण के मासिक वेतन का सत्ताईस प्रतिशत, अरुण के वेतन का सत्ताईस प्रतिशत यानी अरुण का सत्ताईस बाई सौ कर देंगे फ्रेंड्स। अरुण का वेतन का सत्ताईस प्रतिशत राजू के मासिक वेतन के समान है। अगर अरुण का मासिक वेतन पच्चीस हज़ार है तो राजू का वार्षिक वेतन क्या होगा, तो पच्चीस हज़ार का सत्ताईस परसेंट निकाल लेंगे फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो राजू का मासिक वेतन कित वार्षिक वेतन यहाँ पे पूछ रहा है फ्रेंड्स। एक बात इंपॉर्टेंट रखनी है, यहाँ पे अरुण का मासिक वेतन दिया हुआ है और यहाँ पे राजू का वार्षिक वेतन, तो यहाँ पे इसका सत्ताईस परसेंट निकाल के आपको बारह से गुना कर देना है ताकि आपको आंसर आ जाएगा। तो जैसे इसका दस परसेंट पच्चीस हो गया फ्रेंड्स, बीस परसेंट आपका पाँच हज़ार हो गया, बीस परसेंट पाँच हज़ार हो गया फ्रेंड्स। अब इसका सात परसेंट निकाल लेंगे अगर हम पच्चीस हज़ार का, तो डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा और ढाई सौ को हम सात से गुना करेंगे फ्रेंड्स, तो ढाई सौ को अगर हम सात से गुना करेंगे तो जीरो का जीरो आ जाएगा। पहले यहाँ पे फिर से कर देते हैं, जीरो का जीरो आ जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद पच्चीस सात पच्चीस पैंतीस का पाँच आ जाएगा और सात दूनी चौदह, चौदह पंद्रह सोलह यानी कि छब्बीस सौ पचास आ जाएगा फ्रेंड्स। छब्बीस सौ पचास और पाँच हज़ार यानी कि फ्रेंड्स छब्बीस सौ पचास और आपका, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसका पहले बीस परसेंट हम निकाल लिए तो इसका बीस परसेंट आपका पाँच हज़ार हो गया, बीस परसेंट आपका पाँच हज़ार हो गया। अब इसका सात परसेंट निकालेंगे तो सात परसेंट इसका कितना हो जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कट गया। अब ढाई सौ गुना सात कर दीजिए तो सात दूनी चौदह, दो सौ को करेंगे तो चौदह सौ हो जाएगा और पचास को सात से गुणेंगे सात पच्चीस पैंतीस, यानी सत्रह सौ पचास आपका आ जाएगा। तो सत्रह सौ पचास इसमें जोड़ देंगे फ्रेंड्स, यानी आपका छः हज़ार सात सौ पचास आ जाएगा फ्रेंड्स। छः हज़ार सात सौ पचास को बारह से गुना कर देंगे, आपका राइट आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको कर देनी है फ्रेंड्स। और आपको जल्दी से कमेंट में लिखिए फ्रेंड्स आपका राइट आंसर क्या आ रहा है, राइट आंसर आपका क्या आ रहा है फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, राइट आंसर आपका क्या आ रहा है सर। अरुण के मासिक वेतन, राजू का वार्षिक वेतन आपको बताना है, राजू का वार्षिक वेतन आपको बताना है। जी हाँ friends, option number D, option D आपका होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये तीनों नहीं आ रहा है, ये तीनों गलत दिया हुआ, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। राहुल ने एक सौ चौबीस, सुनील ने छियासी और मनीष ने एक सौ बत्तीस और मोना ने एक सौ छियालीस नोटबुक खरीदी। राहुल ने एक सौ चौबीस, सुनील ने छियासी, मनीष ने एक सौ बत्तीस और मोना ने एक सौ छियालीस नोटबुक खरीदी। इनके द्वारा खरीदी गई नोटबुकों की औसत संख्या क्या है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन फ्रेंड्स, इसको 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 और इसको आपको टोटल दो तीनों चारों को जोड़ लेना, जोड़ के चार से आपको सिंपली भाग दे देना है। तो इसमें एक ट्रिक आपको लगाना है कि इसका यूनिट डिजिट देखना है फ्रेंड्स, क्योंकि यूनिट डिजिट देख सकते हैं आठ आठ और दो दो, यानी कि दो ऑप्शन तो ऑटोमेटिक हट जाएगा फ्रेंड्स, जैसे कि छः चार दस दस छः सोलह सोलह सत्रह अट्ठारह, अट्ठारह का आठ आ गया आपका फ्रेंड्स, और आठ यहाँ पे आठ आठ आ गया। आठ आने के बाद यहाँ पे इसको टोटल को जोड़ लीजिएगा और उसके बाद चार से भाग दीजिएगा तो जो आपका हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे यूनिट डिजिट देख सकते हैं दो को दो और आठ आठ, यानी कि दो ऑप्शन तो ऑटोमेटिक कट जाएगा फ्रेंड्स, दोनों में से आपको चेक कर लेनी है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। इसका आंसर जो होगा फ्रेंड्स वो आपका राइट आंसर इसका, जी हाँ फ्रेंड्स आपका राइट आंसर है, राइट आंसर है फ्रेंड्स। जल्दी से और लोग कमेंट करेंगे, जल्दी से और लोग कमेंट करेंगे, जल्दी से और लोग कमेंट करेंगे। B, yes friends, yes yes yes, आपका बी जो है वो राइट आंसर है फ्रेंड्स, बी आपका राइट आंसर है एक सौ बाईस, एक सौ बाईस, यानी ये तीनों आपका गलत हो जाएगा। यस फ्रेंड्स, इसका मैं डिटेल में क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन का सॉल्व करके पीडीएफ में अपलोड कर दूंगा। वीडियो अपलोड होने के एक घंटे के बाद आपको telegram पे पीडीएफ मिल जाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स सात सौ पचास के पैंसठ प्रतिशत के दो बटा पाँच का मूल्य कितना होगा। अब यहाँ पे देखिए सात सौ पचास के पैंसठ परसेंट गुना पैंसठ बटा सौ कर देंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे तेरह पचे पैंसठ और बीस पचे सौ हो जाएगा फ्रेंड्स, और जीरो से जीरो कट जाएगा और यहाँ से तेरह बटे टू गुना हो जाएगा पचहत्तर। पैंसठ प्रतिशत के दो बटा पाँच का मूल्य, तो के दो बटा पाँच क्या होगा फ्रेंड्स। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं तेरह बटा दो आया है यहाँ पे, तो यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे स्क्रीन पे नहीं आ रहा है फ्रेंड्स, तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। और यहाँ पे पचहत्तर पचहत्तर गुना तेरह बटे टू गुना यहाँ पे दो बटा पाँच यानी दो बटे पाँच। अब दो से दो कैंसिल हो जाएगा और तेरह पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह पचे पचहत्तर और पंद्रह गुना तेरह को कर दीजिए फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं यूनिट डिजिट से आपका आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स, पंत या पंद्रह यानी एक सौ पंचानवे आपका राइट आंसर हो जाएगा, एक सौ पंचानवे आपका राइट आंसर हो जाएगा friend, option number B. Point में नहीं आएगा आंसर फ्रेंड्स, पॉइंट में नहीं आएगा और नौ सौ पचहत्तर भी नहीं होगा, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। जी हाँ फ्रेंड्स, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका आंसर आपको जल्दी से जल्दी दीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से जल्दी इसका आंसर दीजिए। ज्योति का मासिक व्यय शॉपिंग में पच्चीस परसेंट है, यात्रा में बीस परसेंट, खाद्य में पैंतालीस परसेंट, मनोरंजन में दस परसेंट। यात्रा और खाद्य पर व्यतीत राशि का कुल कितना है, कुल राशि का कितना है। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही इजी क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे तो राशि दिया ही नहीं है, तो आप इसको निकालिएगा कैसे फ्रेंड्स की कितना राशि, अगर हम मान के बनाएंगे तो, तो कुछ भी आ सकता है। तो इसका option number D right answer हो जाएगा, निर्धारित नहीं किया जा सकता है, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक आयत का क्षेत्रफल तीन सौ साठ वर्ग सेमी है, जो एक वर्ग के क्षेत्रफल का नब्बे परसेंट है, तो वर्ग की भुजा का माप क्या है। एक आयत का क्षेत्रफल तीन सौ साठ वर्ग सेमी जो एक वर्ग के क्षेत्रफल का नब्बे परसेंट है, तो इसका नब्बे परसेंट कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका नब्बे परसेंट पहले हम लोग निकाल लेंगे। नब्बे परसेंट जीरो से जीरो कट जाएगा और जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी कि छत्तीस गुना नौ आपका हो जाएगा। तीन सौ साठ में से अगर छत्तीस को हम घटा ले फ्रेंड्स तो आपका तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस सही आ रहा है ना फ्रेंड्स, तीन सौ चौबीस आपका राइट आंसर हो जाता हो जाएगा। तीन सौ चौबीस हो जाएगा वर्ग का क्षेत्रफल, तीन सौ चौबीस आपका वर्ग का क्षेत्रफल हो जाएगा।
यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स जो आपका तीन सौ साठ है वो वर्ग के क्षेत्रफल का नब्बे परसेंट है, यानी कि ये इसका नब्बे परसेंट हमको निकालना नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पे नब्बे परसेंट ये दिया हुआ है, यानी कि वर्ग का एक आयत का क्षेत्रफल जो तीन सौ साठ सेमी वो एक वर्ग के क्षेत्रफल का नब्बे परसेंट है। तो वर्ग की भुजा का माप क्या होगा, यानी कि नब्बे परसेंट अगर तीन सौ साठ है फ्रेंड्स तो सौ परसेंट क्या हो जाएगा हमारा नौ चार सौ। तो चार सौ किसका स्क्वायर होता है, बीस का स्क्वायर हो जाता है। तो वर्ग की भुजा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा बीस। ऑप्शन ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बीस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत का विकर्ण और चौड़ाई क्रमशः दस सेमी और छह सेमी। आयत का विकर्ण का लंबाई जो है फ्रेंड्स वो दस सेमी है और चौड़ाई आयत का छह सेमी। तो इस आयत की परिधि आपको ज्ञात करना है, इसकी परिधि क्या होगी। तो यहाँ पे विकर्ण, यहाँ पे देख सकते हैं ट्रिपलेट का नियम जानते होंगे फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। या मान के चलिए ये आपका आयत हो गया, आयत का यहाँ पे एक लाइन होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे एक लाइन होगा, यहाँ पे एक लाइन होगा फ्रेंड्स, ये सीधा होगा, थोड़ा टेढ़ा हो गया फ्रेंड्स, ये लाइन हो गया, ये आपका विकर्ण हो गया। तो इसकी चौड़ाई जो है वो फ्रेंड्स छः सेमी दी हुई है, लेकिन लंबाई इसकी मालूम नहीं है और परिधि इसका दस सेमी दिया हुआ है। तो एक त्रिभुज की ट्रिपलेट के नियम तो देख सकते हैं, त्रिभुज टाइप का बन रहा है, तो यहाँ पे एक ऐसे है, ऐसे है और यहाँ ऐसे बन रहा है। तो ये छः है, ये अगर ये छः है और ये हमको मालूम नहीं है फ्रेंड्स, और यहाँ पे ये दस दिया हुआ है। तो ट्रिपलेट का नियम के अनुसार क्या होता है, थ्री फोर फाइव, यानी अगर ये सिक्स है फ्रेंड्स तो ये आठ होगा और ये टेन है। तो हमारा लंबाई जो निकल के आ रहा है फ्रेंड्स वो आठ आ रहा है। क्या आ रहा है, हमारा लंबाई निकल के आ रहा है आठ आ रहा है। हाँ फ्रेंड्स, इसका मैं डिटेल में सॉल्यूशन अच्छे से मैं पी डी एफ में अपलोड कर दूंगा। तो यहाँ पे लंबाई हमारा आठ आ रहा है और चौड़ाई छः हो रहा है। तो आयत की परिधि का क्या होता है, L in plus B in two into L plus B होता है आयत का परिधि बराबर। तो L के जगह पर हम आठ रख देंगे और B के जगह पर छः रख देंगे, आठ छः चौदह और गुना दो कर देंगे यानी अट्ठाईस। तो आपका ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, अट्ठाईस ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी में आपका अट्ठाईस है, तो आपका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। किन्हीं को कोई प्रॉब्लम है फ्रेंड्स तो कमेंट कीजिएगा, और क्वेश्चन कैसा लग रहा है, क्वेश्चन कैसा है फ्रेंड्स वो भी कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। क्वेश्चन ये थोड़ा सा लंबा है फ्रेंड्स, थोड़ा सा ये क्वेश्चन लंबा है, इसको थोड़ा जूम करते देखने में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। हाँ अब हो गया।
एक वयस्क का तिनसुखिया से दिगबोई का बस किराया एक सौ अड़तालीस रुपया। तिनसुखिया से दिगबोई तो आप जानते होंगे, ये असम के लोग बहुत अच्छी तरह जानते होंगे, जो असम के वो कमेंट कीजिएगा, जो असम के हैं लोग वो कमेंट कीजिएगा। तिनसुखिया से दिगबोई का बस का किराया एक सौ अड़तालीस रुपया और इन्हीं जगहों के बीच का एक बच्चे का किराया एक वयस्क के किराए से आधा है, यानी कि एक वयस्क के किराए से एक बच्चे का किराया आधा है। इन्हीं जगहों के बीच का तीन वयस्क और तीन बच्चों का कुल किराया कितना होगा? तो एक बस का किराया और एक सौ अड़तालीस रुपया है, तो तीन वयस्क है तो तीन गुना कर दीजिए इसको फ्रेंड्स, और इसका आधा है बच्चे का तो इसका आधा गुना थ्री कर दीजिए, तो इसका आधा हो जाएगा चौहत्तर, चौहत्तर गुना थ्री प्लस में आपको वयस्क का तीन गुना इसको करके आपको टोटल बताना है। तो बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको आप आसानी से करें, जल्दी से कमेंट कीजिए, सारे लोगों का जवाब आना चाहिए फ्रेंड्स, इससे ईजी क्वेश्चन आपको नहीं मिल सकता है। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे सारे, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आप मालूम रखिएगा, ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर और डिफेंस में ही पूछे गए हैं, डिफेंस में ही पूछे गए। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? हाँ छः सौ छियासठ, छः सौ छियासठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक और तरीका है फ्रेंड्स, ये मैं अब देखिए आपको बताता हूँ। तीन वयस्क है तो आठ या चौबीस, यानी कि यूनिट डिजिट चार आ रहा है, यूनिट डिजिट चार आ रहा है। तीन बच्चे का है तो यहाँ पे चौहत्तर आधा है इसका, और तीन से गुना कर दे, चार तिया बारह दो, यानी कि दो लास्ट में आ रहा है, चार दो छः, यानी कि जिसका लास्ट में छः होगा तो ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में ही छः लास्ट में, बाकी बी और डी, बी और यहाँ पे सी होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, सी होगा, तो बी और सी में तो गलत होगा फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें तो ऑप्शन लास्ट में छः है ही नहीं, तो ऑप्शन ए और डी में आपको फिर चेक कर लेना कि कौन सा होगा, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, एक वस्तु चौदह सौ सोलह रुपये में बेचने पर रेणु अट्ठारह परसेंट का लाभार्जन करती है, इस वस्तु की लागत कीमत क्या है? ये एक एक वस्तु है जिसको चौदह सौ सोलह रुपये में बेचने पर अट्ठारह परसेंट का लाभ होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य हमको मालूम करना है। तो ये वस्तु का जो विक्रय मूल्य है फ्रेंड्स, तो एक सौ अट्ठारह परसेंट बराबर चौदह सौ सोलह, एक सौ अट्ठारह परसेंट बराबर चौदह सौ सोलह, तो सौ परसेंट बराबर क्या हो जाएगा? तो सौ परसेंट बराबर क्या हो जाएगा? आपको आसानी से निकाल लेना है फ्रेंड्स, इसको एक सौ अट्ठारह कर देना है गुना सौ गुना सौ, इसको सॉल्व कर दीजिए फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर आ जाएगा, आपका राइट आंसर आ जाएगा।
जी हाँ फ्रेंड्स, आसानी से आपका राइट आंसर आ जाएगा। देखिए अगर इसको दस से गुना करते हैं तो हमारा आ जाएगा ग्यारह सौ अस्सी, ग्यारह सौ अस्सी आ जाता है। और एक सौ अट्ठारह को दो से और करते हैं तो आठ दूनी सोलह, यानी कि फ्रेंड्स अगर हम आठ दूनी सोलह, एक बचता है, फिर दो से करेंगे तो दो आयो एक तीन, तो आठ तीन ग्यारह, यानी कि अगर बारह से इसको भाग लगाएंगे तो ये पूरी तरह से कट जाएगा फ्रेंड्स। बारह गुना सौ यानी बारह सौ आपका क्रय मूल्य हो जाएगा फ्रेंड्स, बारह सौ। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सोनू ने प्रत्येक एक सौ दस रुपए की तेरह टेबल खरीदे, प्रत्येक कुर्सी की कीमत पैंसठ रुपया है, तो इसकी राशि में से कितनी कुर्सियां खरीदी जा सकती है? यहाँ पे क्वेश्चन फ्रेंड्स, सोनू ने प्रत्येक एक सौ दस रुपया में सोनू ने सोनू ने फ्रेंड्स प्रत्येक एक सौ दस रुपया में तेरह टेबल खरीदी, प्रत्येक एक सौ दस रुपया में, यानी कि तेरह गुना एक सौ दस कर लेंगे, टोटल टेबल का क्रय मूल्य आएगा। और प्रति कुर्सी की कीमत पैंसठ रुपया, तो इसी राशि से वह कितनी कुर्सियां खरीद सकता है? सोनू ने प्रत्येक एक सौ दस रुपये की तेरह टेबल खरीदे, प्रत्येक कुर्सी की कीमत पैंसठ रुपया, तो इसी राशि से वह कितनी कुर्सियां खरीद सकता है, यानी तेरह गुना एक सौ दस बटे पैंसठ कर दीजिएगा फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर आ जाएगा। जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट कीजिए, पच जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए, आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका क्या होगा? जी हाँ फ्रेंड्स, बाईस बाईस आपका राइट आंसर हो जाएगा, बाईस आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन बी को सेलेक्ट किया है उनका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये एडवांस मैथ का क्वेश्चन है फ्रेंड्स। एक चतुर्भुज के कोणों के बीच का क्रमशः अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है। सबसे छोटे कोण के दुगने और सबसे बड़े कोण के आधे का योग कितना होगा? एक चतुर्भुज के कोणों के बीच का क्रमशः अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है, तो सबसे छोटे कोण के दुगने और सबसे बड़े कोण के आधे का योग कितना होगा? जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन मैं आपको पी डी एफ में दूंगा फ्रेंड्स। इससे मैं आपका सवाल पूछना चाहता हूं कि जल्दी से कमेंट कीजिए किनका जवाब पहले आता है। ये क्वेश्चन का जवाब पहले देंगे, ये क्वेश्चन का जवाब पहले देंगे, कौन से लोग सबसे पहले इसका जवाब देंगे, जल्दी से कमेंट कीजिए इसका। एक चतुर्भुज के कोणों के बीच का क्रमशः अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट कीजिए।
जी हाँ फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सॉल्यूशन का पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा फ्रेंड्स, क्या कि वीडियो में उतना क्लियर से नहीं बता पाऊंगा क्योंकि मैं वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो मैं पीडीएफ में इसका सॉल्यूशन भी अपलोड कर दूंगा। जी हाँ फ्रेंड्स, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वह न्यूनतम संख्या, वह न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसे आठ, दस और बारह से विभाजित करने पर शेष सात बचेगा? इसका एल सी एम ले लीजिए फ्रेंड्स, इसका एल सी एम ले लीजिए, जल्दी से आंसर कीजिएगा। इसका एल सी एम लेके आंसर बताइए फ्रेंड्स, जल्दी से आंसर कीजिएगा। और न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसे आठ, दस और बारह से विभाजित करने पर शेष सात बचेगा? राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा इसका? हाँ, option number A, option A आपका राइट आंसर है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर एक सौ सत्ताईस हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन ए को सिलेक्ट किया है उनका सही हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चार हजार अस्सी रुपये की मूल राशि का सात प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से कितने वर्ष में चौदह सौ अट्ठाईस रुपये का साधारण ब्याज मिलेगा? साधारण ब्याज का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एस आई का क्वेश्चन है, सिंपल इंटरेस्ट। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा। चार हजार अस्सी रुपये का सात परसेंट प्रति वर्ष की दर से कितने वर्ष में चौदह सौ अट्ठासी रुपया का साधारण ब्याज प्राप्त मिलेगा? ऑप्शन ए आपका है फ्रेंड्स चार वर्ष में, ऑप्शन बी है छः वर्ष में, ऑप्शन सी है पाँच वर्ष में, ऑप्शन डी है आठ वर्ष में। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जल्दी से आंसर कीजिए, जल्दी से आंसर कीजिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका क्या होगा?
जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल देखिए यहाँ पे चार हज़ार अस्सी, इसको थोड़ा सा छोटा कर देते फ्रेंड्स ताकि आपका क्वेश्चन आ सके, आंसर सॉल्यूशन आ सके। ऐसे तो सॉल्यूशन की ज़रूरत नहीं होगी फ्रेंड्स, ये सब सारे क्वेश्चन तो सारे लोग किए होंगे। यहाँ पे चार हज़ार अस्सी है फ्रेंड्स, इसको मैं ऐसे ही बता देता हूँ फ्रेंड्स, चार हज़ार अस्सी को सात बाई सौ कर देंगे, बराबर में चौदह सौ अट्ठासी लिख देंगे और यहाँ पे एक्स, समय के जगह पर एक्स कर देंगे, एक जीरो से एक जीरो काट देंगे और सात से सात दूनी चौदह, सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पे चौबीस आ जाएगा फ्रेंड्स। और चौबीस को यहाँ से चौबीस आ गया है फ्रेंड्स, चौबीस आ गया है, यहाँ पे चौबीस से इसको भाग दे दीजिएगा, आपका राइट आंसर आ जाएगा। चौबीस से इसको भाग दे दीजिएगा, आपका राइट आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स। नीचे में दस अभी बचा हुआ है, दस आपका अभी नीचे में बचा हुआ है, सॉल्व करके आंसर आ जाएगा फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पिछले वर्ष अजय ने एक सौ सत्तर आम के पेड़ लगाए, इस वर्ष उसने संख्या को चालीस परसेंट बढ़ाया, इस वर्ष यह कितने आम के पेड़ लगाए? जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है दो सौ अड़तालीस, ऑप्शन बी है दो सौ अट्ठाईस, ऑप्शन सी है दो सौ अड़तीस, ऑप्शन डी है तीन सौ अड़तीस। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए। अब तक आप लोगों का आंसर आ चुका होगा फ्रेंड्स, सारे लोगों का सही जवाब आना चाहिए, सारे लोगों का सही जवाब आना चाहिए फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। एक सौ सत्तर आम का पेड़ पिछले वर्ष लगाया था, इस बार उस इस संख्या को चालीस परसेंट बढ़ाया है, तो इस वर्ष वह कितने आम के पेड़ लगाएगा? तो सिंपली है फ्रेंड्स, इसका चालीस परसेंट निकाल के एक सौ सत्तर में जोड़ दीजिए, आपका राइट आंसर हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा friends? Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ फ्रेंड्स, दो सौ अड़तीस, दो सौ अड़तीस आपका राइट आंसर है, दो सौ अड़तीस आपका राइट आंसर है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित प्रश्न में दो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है और यहाँ पे सत्रह और सत्रह है, तो यहाँ यहाँ पे क्या आएगा ताकि दोनों तरफ बराबर हो जाए। दोनों तरफ क्या आएगा फ्रेंड्स, जिससे कि दोनों तरफ बराबर हो जाए।
जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए। राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों का सही जवाब आया चौंतीस, option number D, option D आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे चौंतीस अगर आप ऊपर रखते हैं और बटे में यहाँ पे सत्रह है फ्रेंड्स, यहाँ पे अड़सठ है और यहाँ पे आप चौंतीस रखते हैं तो चौंतीस दूनी अड़सठ, यहाँ भी दो आ जाता है, सत्रह दूनी चौंतीस, यहाँ भी दो आ जाता है, तो दोनों इक्वल हो गया तो आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स सारे लोग कमेंट करेंगे पंद्रह क्वेश्चन मैथ में आपने कितना सही किया, जल्दी से जल्दी आप लोग कमेंट कीजिए। पंद्रह में से आप लोगों ने कितना सही किया है, पंद्रह में से आप लोगों ने कितना सही किया है पंद्रह, और टोटल आपका पैंतालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका फ्रेंड्स। और पैंतालीस में ओवरऑल कितना आ रहा है, पैंतालीस में ओवरऑल कितना आ रहा है और आपका मैथ में पंद्रह में से आपने कितना सही किया, जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए ताकि मैं रीजनिंग की तरफ बढ़ूँ, ताकि रीजनिंग की तरफ, रीजनिंग का पंद्रह क्वेश्चन आपका बचा हुआ है, अभी रीजनिंग का पंद्रह क्वेश्चन फ्रेंड्स बचा हुआ है। तो चलते फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित श्रृंखला में अगला पद बताइए, zero three eight fifteen twenty four, उसके बाद नेक्स्ट क्या आएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या आएगा, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है पैंतीस, ऑप्शन ए है पैंतीस, ऑप्शन सी है छत्तीस, ऑप्शन बी है सैंतीस, ऑप्शन डी है चौंतीस। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए। रीजनिंग का फर्स्ट क्वेश्चन है friends zero three eight fifteen twenty four. अगला क्या आएगा फ्रेंड्स, नंबर सीरीज का ये अगला सीरीज क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका क्या फिलअप होगा, यहाँ पे आपका क्या फिलअप होगा, गोला में आपको जल्दी से जल्दी फिलअप कर देना है फ्रेंड्स, गोला में आपको जल्दी से जल्दी फिलअप कर देना है, यहाँ पे आपको फिलअप करना है, जल्दी से फिलअप कीजिए, जल्दी से फिलअप कीजिए। क्या होगा right answer friends, option A, option B, option C या ऑप्शन डी, क्या होगा राइट आंसर फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, आपका राइट आंसर क्या होगा।
जी हाँ फ्रेंड्स, आपका देखिए यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जीरो से थ्री में देखेंगे तो थ्री बढ़ा है, थ्री से एट में पाँच बढ़ा है, एट से पंद्रह में सात बढ़ा है, पंद्रह से चौबीस में नौ बढ़ा है। इस बार अब इस बार कितना बढ़ाएंगे, ग्यारह, यानी चौबीस में ग्यारह अगर आप जोड़ देंगे तो कितना आ जाता है, पैंतीस। आपका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलेंगे फ्रेंड्स। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है फ्रेंड्स, इसलिए थोड़ा सा जूम कर देते हैं। क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, अर्चना एक निश्चित बिंदु से दस मीटर उत्तर पूर्व की ओर जाती है, फिर वह दक्षिण की ओर आठ मीटर दूरी जाती है, उसके बाद वह दाएं मुड़कर चौबीस मीटर की दूरी तय करती है। वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? जल्दी से आंसर दीजिए फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है चार मीटर, ऑप्शन बी है छः मीटर, ऑप्शन सी है आठ मीटर, ऑप्शन डी है दस मीटर। राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा आपका? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर आपका क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर आपका क्या होगा? Option A, option B, option C, option D. जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए इन सभी का पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा फ्रेंड्स, टेंशन ना लें आप लोग, टेंशन ना लें आप, इन सभी का पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा। यहाँ पे देखिए दस मीटर उत्तर पूर्व की ओर, तो सबसे पहले हम यहाँ पे पूरब पश्चिम सीधा या सीधी रेखा फ्रेंड्स, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया लेकिन आपको सीधी रेखा मानना है। फिर यहाँ से उत्तर से दक्षिण की ओर, और ये हमारा बिंदु हो गया फ्रेंड्स, ये हमारा बिंदु हो गया। यहाँ से अगर उत्तर पूर्व की ओर चलेंगे तो इधर चलेंगे हम लोग, यहाँ से दस मीटर, दस मीटर, और वहाँ से दक्षिण की ओर, दक्षिण की ओर इधर किधर आएंगे, इधर आएंगे आठ मीटर। उसके बाद हम अपने दाएं मुड़ते हैं, तो दाएं अगर दक्षिण जाएंगे तो इधर मुड़ेंगे, यानी कि पश्चिम की ओर फ्रेंड्स, तो पश्चिम की ओर मुड़कर चौदह मीटर, यहाँ पे हम लोग चौदह मीटर आ गए। तो ये देख सकते हैं हमारा बन गया है त्रिभुज फ्रेंड्स, त्रिभुज ये बन गया है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, इस यहाँ पे देखिए ऐसे ऐसे और आपका ऐसे, लेकिन फिर ये यहाँ पे सटा हुआ है, ये आपका आठ है, ये आपका सॉरी फ्रेंड्स ये आपका दस है, और ये आपका आठ है, और ये आपका चौदह है। तो यहाँ पे ट्रिपलेट का नियम काम कर रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए चार पाँच, तो यहाँ पे क्या आएगा तीन, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ चार के जगह आठ है, यहाँ पाँच के जगह दस है, तो यहाँ तीन के जगह छः हो जाएगा, और यहाँ पे छः के जगह न कि चौदह है, तो छः में चौदह में अगर छः घटा देंगे तो कितना दूरी हम तय किए, आठ मीटर दूरी। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका right answer option number C हो जाएगा, आठ मीटर आपका राइट आंसर होगा। जिन लोगों को समझ नहीं आया वो पीडीएफ देख लीजिएगा, telegram पे लिंक, telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा फ्रेंड, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट बॉक्स में भी पिन किया हुआ है, तो जल्दी से जाके आंसर चेक कर लीजिएगा, वहाँ मैं अच्छे से बना के अपलोड कर दिया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं फ्रेंड्स। ये भी थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, लकी गुड़िया से छोटी है। लकी, इसको एल से डोनेट कीजिएगा, परंतु उतना नहीं जितनी पूजा से छोटी है। नीलम पूनम से छोटी है परंतु गुड़िया से बड़ी। इन सबों में सबसे बड़ी कौन है? राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इन सबों में सबसे बड़ी कौन है? Gudiya, Lucky, Pooja, Poonam. Option A, option B, option C, option D. Right answer क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स। राइट आंसर इसका क्या होगा? Option A, option B, option C, option D. बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। जी हाँ फ्रेंड्स, पूनम, पूनम आपका राइट आंसर हो जाएगा, पूनम आपका राइट आंसर हो जाएगा, पूनम आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसको बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सिर्फ आपको सीरियली वाइज करना है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी कौन है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं, ये यहाँ पे एडजस्ट हो गया है। लड़कों की पंक्ति में संजय बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है और अजय दाएं से बीसवें स्थान पर। वे दोनों परस्पर स्थान बदल लेते तो अजय दाएं से तीसवें स्थान पर आ जाता, तो संजय बाएं से निम्न में क्रम स्थान पर होगा। ऑप्शन ए है पैंतीस, ऑप्शन बी है पच्चीस, ऑप्शन सी है बीस, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड? जल्दी से कमेंट कीजिएगा, राइट आंसर क्या होगा। ये लीजिए कमेंट, क्वेश्चन को मैंने बड़ा कर दिया, क्वेश्चन को मैंने बड़ा कर दिया फ्रेंड्स, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर कीजिएगा फ्रेंड्स। लड़कों की एक पंक्ति में संजय बाएं से पंद्रहवें तथा अजय दाएं से बीसवें स्थान पर है। वे दोनों परस्पर स्थान बदल लेते हैं तो अजय दाएं से तीसवें स्थान पर हो जाता है, तो संजय बाएं से निम्न क्रम में स्थान पर होगा। राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिएगा फ्रेंड, जल्दी से आंसर दीजिएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? जल्दी से आंसर दीजिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों का आंसर आ चुका है और यहाँ पे देखिए आपका आंसर क्या होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है फ्रेंड्स। दाएं से पंद्रहवें स्थान पर है और ये तीसवें स्थान पर आ जाता है, यानी कि ये यहाँ पे संजय बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है और अजय बाएं से बीसवें स्थान पर है, लेकिन अजय फिर से दाएं में तीसवें स्थान पर, यानी ये दस बढ़ जाता है फ्रेंड्स। तो ये जो संजय जो संजय के बाएं से कितने स्थान होगा, पंद्रह में दस जोड़ देंगे तो पच्चीस। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। किन किन लोगों ने पच्चीस मारा था? ऑप्शन बी किन किन लोगों ने मारा था फ्रेंड्स, कमेंट कीजिएगा। किन किन लोगों ने पच्चीस ऑप्शन मारा था, कमेंट कीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, कक्षा नाइन में प्रत्येक सात विद्यार्थियों में से चार लड़कियां हैं तथा कक्षा दस में प्रत्येक आठ विद्यार्थियों में से पांच लड़के हैं। कक्षा नौ तथा कक्षा दस में लड़कियों की संख्या का अनुपात है। ऑप्शन ए है चौबीस अनुपात पैंतीस, ऑप्शन बी है पैंतीस अनुपात चौबीस, ऑप्शन सी है बत्तीस अनुपात इक्कीस, ऑप्शन डी है इक्कीस अनुपात बत्तीस। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, इसका आपको सॉल्व करके बताना है फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर। मैं सिर्फ इसका आंसर बता दूंगा, सॉल्व आपको करना है, कैसे सॉल्व होगा, नहीं तो फिर पीडीएफ देख लीजिएगा फ्रेंड्स, अपलोड कर दूंगा, पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, चेक कर लीजिएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा friends, option A, option B, option C, option D, option A, option C, option D. जिसका क्वेश्चन आपको आंसर फिर से अगर पूछना रहेगा फ्रेंड्स तो telegram पे आप स्क्रीनशॉट अभी ले लीजिएगा, स्क्रीनशॉट शेयर कर दीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको दे दूंगा। ऐसे तो पीडीएफ में सारे का आंसर रहेगा ही, सॉल्यूशन विद सॉल्यूशन के साथ रहेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका option number B, option number B आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थोड़ा सा अपना पिक्सल बढ़ा लीजिएगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा क्वेश्चन ये धुंधला आ गया है। यहाँ पे क्वेश्चन करा है फ्रेंड्स, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ या तो लिख भी देता हूँ अगर आपको जिन लोगों को नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे है क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको लिख देता हूँ। क्वेश्चन है सात अनुपात पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह समानुपात है फ्रेंड्स ग्यारह, फिर अनुपात में डैश क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन ए है सात सौ अट्ठाईस, ऑप्शन सी है सोलह सौ अस्सी, ऑप्शन बी है बारह सौ बीस, ऑप्शन है डी सत्रह सौ पैंतालीस। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। हाँ क्वेश्चन है फ्रेंड्स सात अनुपात पाँच सौ बारह समानुपात ग्यारह अनुपात डैश क्या होगा। ऑप्शन ए है सत्रह सौ अट्ठाईस, ऑप्शन बी है बारह सौ बीस, ऑप्शन सी है सोलह सौ अस्सी, ऑप्शन डी है सत्रह सौ पैंतालीस, ऑप्शन डी है सत्रह सौ पैंतालीस। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा।
हाँ, option number A, option A आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स कैसे होगा, सात में अगर आप एक जोड़ देंगे, आठ का अगर क्यूब करेंगे तो पाँच सौ बारह आएगा, आठ का अगर आप क्यूब करेंगे तो पाँच सौ बारह आएगा। वही अगर ग्यारह में हम एक जोड़ दें तो बारह हो जाएगा, और बारह का जब हम क्यूब करेंगे फ्रेंड्स तो सत्रह सौ अट्ठाईस आएगा। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। ग्लैमर को ये लिखा जाता है तो उसी भाषा में सर्विंग को क्या लिखा जाएगा? Option A, option B, option C, option D. बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जल्दी से इसका आंसर दीजिए, जल्दी से इसका आंसर दीजिए फ्रेंड्स। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन डी होगा। राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, जल्दी से आंसर दीजिएगा। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। थोड़ा सा पिक्सल बढ़ा लीजिएगा फ्रेंड्स, क्लियर आ जाएगा। थोड़ा सा पिक्सल बढ़ा लीजिएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जिन जिन लोगों ने आंसर कर दिया, जो लोग आंसर नहीं किए उनके लिए मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे जिन लोगों ने ऑप्शन डी किया है उनका राइट आंसर है, जिन लोगों ने ऑप्शन डी को सिलेक्ट किया उनका राइट आंसर है। ऑप्शन डी जिन्होंने सिलेक्ट किया है उनका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जी एल ए और ए ओ you are और एम को अभी बीच में ही रहने देंगे। ए को इधर से लेंगे, तीसरे अक्षर को यहाँ पे फर्स्ट में, ए के बाद आपका बी आता है, एल के बाद एम आता है, जी के बाद एच आता है। तो उसी प्रकार यहाँ भी हम तीन तीन में डिवाइड कर लेंगे और भी को अभी साइलेंट रहने देंगे। तो आर के बाद एस आता है, तो एस आपका ऑप्शन नंबर डी में फर्स्ट क्वेश्चन में ही सिर्फ है फ्रेंड्स, तो इसलिए डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए ई के बाद एफ आता है, एफ भी है फ्रेंड्स, एस के बाद टी आता है, टी भी है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपका option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स। हाँ, ये भी बहुत ही कोडिंग डिकोडिंग का ही क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा फ्रेंड्स। किसी सांकेतिक भाषा में जी ई ए आर को फाइव परसेंट नाइन डॉलर लिखा जाता है, तो एफ I R M को three at the rate dollar seven लिखा जाता है। तो उसी प्रकार एफ ए एम ई को किस प्रकार लिखा जाएगा? राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन डी होगा। राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा?
क्या होगा राइट आंसर फ्रेंड्स? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपका राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे एफ है, एफ को हम यहाँ पे चेक करेंगे किस में एफ है, तो इसमें एफ को थ्री से डोनेट किया गया, ऑप्शन दो में थ्री है, ए और बी, तो सी और डी तो पहले ही गलत हो गया फ्रेंड्स, सी और डी आपका पहले ही गलत हो गया। उसके बाद ए है, ए देखिए यहाँ पे तीसरे अक्षर में ए को नाइन से डोनेट किया गया, तो नाइन किस में है? ऑप्शन ए में है, बी में नहीं है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। Three nine seven percentage, three nine seven percentage आपका राइट आंसर होएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। यहाँ पे से फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीचे दिए गए चार में से कोई तीन एक समान है तथा एक समूह की रचना करते, कौन सा समूह अंतर्गत नहीं आता है? ऑप्शन ए है पैंतीस, ऑप्शन बी है अस्सी, ऑप्शन सी है पैंतालीस और ऑप्शन डी है साठ। जल्दी से आंसर लिखिए फ्रेंड्स, सारे लोग कमेंट कीजिए, सारे लोग कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे जिन लोगों ने ऑप्शन ए को सिलेक्ट किया उनका आंसर राइट है। ऑप्शन ए जिन लोगों ने सिलेक्ट किया उनका आंसर राइट है फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए सात गुना पैंतीस, नौ गुना पाँच पैंतालीस, सोलह पच्चे अस्सी और बारह पच्चे साठ, ये तीनों में आप देखेंगे फ्रेंड्स फ्रैक्शन टूट रहा है, लेकिन पैंतीस में सिर्फ एक ही फ्रैक्शन टूट रहा है, तो इसलिए ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यस फ्रेंड्स, इसको आपको बनाना है फ्रेंड्स, थोड़ा सा लेवल, थोड़ा सा लेवल है फ्रेंड्स। एम के की बहन है, डी के का भाई है, एफ एम की माँ है, के का एफ से क्या संबंध है? जल्दी से आंसर दीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका क्या होगा? थोड़ा सा राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, जल्दी से। कौन लोग पहले कर पाते हैं यहाँ पे देखना है, कौन लोग को पहले कमेंट कर पाते हैं फ्रेंड्स। राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? एम के की बहन है, के की बहन कौन है? एम है। एम के की बहन है, डी के का भाई है, एफ एम की माँ है, के और एफ से क्या संबंध है? तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जल्दी से कमेंट कीजिएगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा, राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन सी जिन लोगों ने सिलेक्ट किया उनका आंसर राइट है। ऑप्शन सी जिन लोगों ने कमेंट किया उनका राइट आंसर है। जी फ्रेंड्स, ऑप्शन सी जिन लोगों ने सेलेक्ट किया, ये रिलेशनशिप का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है friends, O N D E के अक्षरों से कितने अक्षर अंग्रेजी के अर्थपूर्ण, कितने अक्षर अर्थपूर्ण अर्थपूर्ण शब्द बन सकते हैं, जबकि प्रत्येक शब्द में प्रत्येक अक्षर केवल एक बार प्रयोग करना है। यहाँ पे आपको चारों में से एक अर्थपूर्ण अंग्रेजी का शब्द बनाना फ्रेंड्स, और सारे शब्द को अक्षर को एक ही बार आपको चेक करना है। तो कितना शब्द बन सकता है, कितने शब्द बन सकता है फ्रेंड्स, एक भी नहीं, या एक या दो या तीन। क्या होगा इसका राइट आंसर? जल्दी कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट कीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? जिन लोगों ने ऑप्शन डी को सिलेक्ट किया उनका आंसर राइट है। ऑप्शन नंबर डी थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। अंग्रेजी वर्णमाला के बाएं से नब्बे अक्षर के बाएं सोलहवां अक्षर क्या होगा? अंग्रेजी वर्णमाला के बाएं से नौवां अक्षर के बाएं सोलहवां अक्षर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। ऑप बाएं से नौवें अक्षर के बाएं सोलहवां अक्षर कौन होगा? ऑप्शन ए है आर, ऑप्शन सी है जेड, ऑप्शन बी है एस, ऑप्शन डी है वाई। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा friends? A B C D. Right answer इसका क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा? ए होगा, बी होगा या सी होगा फ्रेंड्स? क्या होगा राइट आंसर? डी होगा। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर, क्योंकि टाइम लेने वाला क्वेश्चन नहीं है ये फ्रेंड्स, टाइम लेने वाला क्वेश्चन नहीं है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और जल्दी से जल्दी आप लोग कमेंट कीजिए, जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ फ्रेंड्स, वाई, वाई आपका राइट आंसर है। सोलह में अगर आप नौ जोड़ देंगे पच्चीस, सोलह में पच्चीस जोड़ देंगे तो पच्चीस वाई आता है।
डी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नौ और सोलह को जोड़ देंगे तो पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस आपका वाई होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से कौन अन्य से भिन्न है? Agra, Patna, Jaipur, Chennai. Right answer क्या होगा इसका फ्रेंड? जल्दी से कमेंट कीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। Agra, Jaipur, Patna, Chennai. Option A, option B, option C, option D. Right answer क्या होगा? हाँ, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका आगरा, आगरा जो है फ्रेंड्स वो किसी राज्य का राजधानी नहीं है। पटना राजधानी है बिहार का, जयपुर राजधानी है राजस्थान का, चेन्नई राजधानी है तमिलनाडु का। तो आपका आगरा उत्तर प्रदेश में पड़ता है, लेकिन उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। तो इस तरह से आगरा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगर सुंदरता का संबंध आकर्षण से है तो क्रूरता का संबंध किससे होगा? बदसूरत से, विकर्षण से, निरुत्साह से, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? Option A, option B, option C, option D. सुंदरता का संबंध आकर्षण से है तो क्रूरता का संबंध किससे होगा? सुंदरता का संबंध आकर्षण से है तो क्रूरता का संबंध किससे होगा? यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सुंदरता, क्रूरता तो आकर्षण, विकर्षण, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से कौन वैसी शब्द है जिसे पर, जिस प्रकार शकरकंद, मूली तथा गाजर परस्पर संबंधित है? जिस प्रकार शकरकंद, मूली तथा गाजर परस्पर संबंधित है, ऐसी कौन सी संबंधित है जिसे यहाँ पे फ्रेंड्स आप शकरकंद मूली से संबंधित है, गाजर से, तो परस्पर इन्हीं के जाति का, ऐसे क्वेश्चन को कह सकते हैं इन्हीं के जाति का इन चारों ऑप्शन में कौन सा है? गोभी है, शलजम है, परवल है, भिंडी है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा friends? Option A, option B, option C, option D. Right answer क्या हो जाएगा? Option A, option B, option C, option D. गोभी, परवल, शलजम, भिंडी। तो यहाँ पे देख सकते हैं शकरकंद, मूली, गाजर तीनों जो है जमीन के नीचे जमीन के नीचे होता है फ्रेंड्स। तीनों जो है वो जमीन के नीचे, ये बाहर नहीं होता है। और यहाँ पे गोभी ऊपर होता है, परवल ऊपर होता है, भिंडी ऊपर होता है, लेकिन शलजम नीचे होता है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। इस तरह से रीजनिंग का भी आपका पंद्रह क्वेश्चन फ्रेंड्स समाप्त हो चुका है। पंद्रह क्वेश्चन मैथ, पंद्रह क्वेश्चन रीजनिंग, पंद्रह क्वेश्चन जीके, पंद्रह क्वेश्चन हिंदी, टोटल साठ क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं फ्रेंड्स। और सारे का कमेंट करना है फ्रेंड्स, साठ में से कितना स्कोर किए आप लोग, वो सारे लोग कमेंट करेंगे फ्रेंड्स। साठ में से आप लोगों ने कितना को आंसर दिया है, कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं फ्रेंड्स, सारे लोग कमेंट करेंगे। और फिर जो वीडियो सारे लोगों के पास पहुंचा दे फ्रेंड्स, वीडियो को सारे लोगों के पास पहुंचा दे ताकि आपको पता चल सके कि आप कितने, आपकी तैयारी हो चुकी है। कंपटीशन तभी पता चलेगा फ्रेंड्स। सारे लोगों के पास वीडियो को पहुंचा दीजिए और सारे लोग कमेंट करेंगे साठ में से कितना मार्क्स आपने स्कोर किया फ्रेंड्स। सबसे पहले ये आप लोग कमेंट कीजिए फ्रेंड्स, साठ में से कितना स्कोर किया। सबसे पहले आप लोग ये कमेंट कीजिए साठ में से कितना स्कोर किया है फ्रेंड्स, और प्रत्येक सब्जेक्ट बाय भी स्कोर कीजिएगा ताकि पता चल सके कि कहाँ तैयारी की ज़रूरत ही ज़रूरत है आपको फ्रेंड्स, ताकि आपको ज़रूरत है, ताकि कल मैं फिर जो टेस्ट सीरीज लेकर आऊँ फ्रेंड्स वो उसी सब्जेक्ट से हो जो आपकी अभी थोड़ी प्रॉब्लम दे रही है, तो वहीं से हम लेकर आएंगे। तो कमेंट कीजिए फ्रेंड्स साठ में से कितने आ रहे हैं, साठ में से कितने आ रहे हैं आप लोगों के, सारे लोग कमेंट करेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों को जानकारी मिल सके। Thank you.